कई तोड़ी सी मूंगी दाल को गला लिया है और तिन कहने के बाद पूरआ सा इसको बार इसको फेटिंग में इतना फेटें कि वह सौफ फिलॉत हो जाए देखते ही जरी जर्ण आपनी के बкиटने के ला कंदा होता ही उतना तर्णार उतना करना के ले-ई-उता टाल में निकाल दीजिए नॉर्मल पानी में उसको डाल दीजिए ताकि एक्सेसरी और थोड़े सॉफ्ट हो जाए तो उसके बाद हमने दही में थोड़ा सा चीली जीरा का पाउडर नमक फ्लाक सॉल के डाल के मिला लिया है मैं दो तरह के बड़ा बना रही हूं दही बड़ा एक नॉर्मल पंजाबी द्राइबडा और एक उडिया स्टाइल में मैंने चोका मार दिया है बड़ा डलने के बाद और दूसरे पंजाबी स्टाइल में इंभी की चटनी लाल मिर्ची नमक और यमी टिस्ट हमारी तैयार है यह बहुत ही तेस्ट है आप चोकमार वाला जोडिय या स्टाइल का वो भी ट्राइ कीजिए पोख़ाट टेस्ट लगेगा